Hello Friends and Welcome to Chess Lecture of Santosh Memorial Chess Academy अब तक हमने वीडियो सीरीज में समझा है कि एक चैस बूट कैसे रखा जाता है, पीस के नाम क्या होते हैं, उनके सिंबल्स क्या होते हैं और एक अलजेबिक नोटेशन कैसे किया जाता है और आप पीस किस तरीके से चल सकते हैं हम इस वीडियो में ये समझेंगे कि एक चैस का गेम खतम कैसे होता है हमारे खेल का उद्देश होता है अपोनेंट के राजा को बंदी बनाना राजा एक स्पेशल केस है जो चैस बोड में कभी मर नहीं सकता वो उसे सिर्फ आप चेकमेट कर सकते हैं तो चैकमेट का मतलब होता है एक ऐसी स्थिती जिसमें राजा को अटेक पड़ा हो और उस केस पर राजा कहीं भी भाग नहीं सकता जो अटेक पड़ता है राजा को उसे चैस में कहा जाता है चैक जैसे आप इस position पर देख सकते हैं राजा को bishop का attack पड़ा है obviously देखिए इस diagonal से राजा के even वाला square पर attack हो रहा है अब ऐसे case पर राजा भाग सकता है देखिए राजा king f1 चल सकता है तो इस case पर आप बोलेंगे bishop से राजा को check पड़ा है बट अगर आप इस case को consider करेंगे क्योंकि यहाँ पर राजा के पास में बचने की कोई जगा नहीं है तो आप इसे कहेंगे checkmate because राजा के पास में कोई square नहीं है बचने की और किसी तरीके से वो check को भी नहीं बच सकता तो अगर आपको अब तक का concept समझ में आ गया है तो आपके लिए अगला position है सामने में please pause the video and think कि क्या यह checkmate है if you have guessed it right हाँ यह checkmate है because अब देखिए आप राजा को check भी पड़ा हुआ है और राजा के पास चलने के लिए कोई भी legal squares नहीं है तो obviously आप बाकी सारे squares पर नहीं जा सकते now again pause the video and think in this position क्या इस position पर checkmate है so if you have guessed it right यह checkmate नहीं है भले ही राजा के पास चलने के लिए कोई legal squares नहीं है but आप देखिए इस उट को हम मार रहे हैं और यह उट मरने के बाद में आप इस check को रोक लिए है कुछ इसी वज़ा से यह एक checkmate नहीं है because आपने check को बच लिया by any means तो आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि एक checkmate हम उसी स्थिति को कहते हैं जब राजा को check पढ़ा हो और राजा के पास चलने की कोई जगा ना हो legal squares साथ ही साथ किसी तरीके से आप अगर उस check को भी ना बच सके हो ऐसी स्थिति को हम checkmate कहते हैं तो I think आपने checkmate अच्छी तरीके से समझ गए तो let's take this example क्या आप यहाँ पर बताएंगे इस position पर क्या हो रहे maximum कि लाड़ी यहाँ पर भी सोच रहे होंगे कि यह एक checkmate है बट आप गलत हैं विकॉज यहाँ पर देखिए राजा को check नहीं पड़ा है और राजा के पास भी चलने को जग़ा नहीं है और बोर्ड में और कोई पीस तो obviously है ही नहीं तो ऐसी स्थिति में क्योंकि checkmate नहीं पड़ा है चेकmate में एक खिलाडी जीतता है वहीं stale mate में game end होता है ड्रॉ में सो हमने इस वीडियो में समझा कि check क्या होता है अगर आपको check पड़ता है तो आपको immediately बचने जरूरी है क्योंकि राजा कभी नहीं मरता राजा अमर है बट राजा बंदी बन सकता है अगर आप बंदी बनाने में काम्याब है तो आप ये chess का game जीत गए आपके opponent से अगर आप राजा को check दे नहीं पाते हैं और opponent कुछ भी चाल नहीं चल सकता तो उस इस्थिति को हम बोलते हैं stalemate जो की game end होता है I hope आपको अच्छे से concept ये समझ में आया होगा Thank you guys and have a nice day